दोस्तों बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी के बारे में और एक ऐसे शेयर के बारे में कि हर गिरावट के अंदर आपको उस शेयर को खरीदना चाहिए। दोस्तों बताना चाहूँगा कि इस समय जो बाज़ार में गिरावट के लेवल चल रहे हैं, काफ़ी सारे निवेशकों में इस समय पैनिक का माहौल है और सोच रहे हैं कि क्या बाज़ार में और भी गिरावट के लेवल देखने को मिलेंगे। अब देखिए, अगर बात करते हैं उन निवेशकों की जो लोग कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन में बाई करते हैं, खरीदारी करते हैं, तो कॉल ऑप्शन वाले लोग जो है इस समय पैनिक में होंगे और जो पुट ऑप्शन वाले लोग हैं वो इस समय खुशी का माहौल उनके मन में इस समय चल रहा होगा। तो ओवरऑल क्या है कि बाज़ार के अंदर कितने हम लोग को नीचे के लेवल देखने को मिल सकते हैं, कितने बाज़ार ऊपर हम लोग को मूव करता हुआ नजर आएगा, इसके बारे में कोई सही प्रेडिक्शन नहीं कर सकता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि बाज़ार अगर गिरा है तो बाज़ार ने रिकवरी भी दी है, तो इस चीज़ को भी हम लोग को यहाँ पे थोड़ा सा समझ कर चलना चाहिए। देखिए, अगर अब से ठीक एक दो साल पहले की बात करते हैं, तब के बाज़ारों में और अब के बाज़ारों में हम लोग को काफ़ी अंतर देखने को मिल रहा है। आपको मैं बताना चाहूँगा कि इस समय जो महत्वपूर्ण इवेंट आने वाला है वो इकतीस अगस्त को है। तो इकतीस अगस्त को जो महत्वपूर्ण इवेंट है वो ये है कि जीडीपी के डेटा आने वाला है। इस बार का जो जीडीपी का डेटा हम लोग को देखने को मिलेगा वो बहुत ही शानदार देखने को मिलने वाला है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि बाज़ार जिस तरीके से गिर रहा है और भी नीचे गिरावट के लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं, लेकिन ये बात ज़रूर है कि डेफिनेटली ये बाज़ार रिकवरी करता हुआ नजर आएगा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से निफ्टी फिफ्टी के अंदर आपने कोविड का वक्त देखा, गिरावट देखने को मिली, काफ़ी सारे शेयर्स हम लोग को गिरते हुए नजर आए, तो इसमें सिर्फ आपको वही शेयर्स चूज़ करने चाहिए जिनके फंडामेंटल्स हम लोग को मजबूत दिखाई दे रहे हैं, जिनके अंदर जो न्यूज़ निकल के हैं वो हम लोग को अच्छी खासी दिखाई दे रही हैं, जिनके अंदर जो रिजल्ट्स निकल के आए हैं वो अच्छे खासे दिखाई दे रहे हैं। तो इन ऐसी कंपनियों के अंदर आप जो है एंट्री कर सकते हैं, चाहे वो स्टील सेक्टर से बिलोंग करती हों, चाहे वो बैंकिंग सेक्टर से बिलोंग करती हों, चाहे वो रियलिटी सेक्टर से बिलोंग करती हों, किसी भी सेक्टर से। फाइनेंशियली थोड़ी सी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन अभी फ़िलहाल की डेट में कोई ऐसी दिक्कत नहीं दिखाई दे रही। हाँ, अभी फ़िलहाल में जो इवेंट निकल के आया वो यही है कि जिस तरीके से अमेरिकी बाज़ारों के अंदर हम लोग को हलचल देखने को मिली, तो वहाँ पे जो गिरावट का प्रमुख कारण था वो यही था कि वहाँ के जो सेंट्रल बैंक है उसके द्वारा ब्याज दरों में बढ़ोतरी, तो उसकी खबरें जो बाज़ार के अंदर चल रही थी, तो कहीं ना कहीं बाज़ार के अंदर हम लोग को ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न देखने को मिले। अब देखिए, ब्याज दरें अगर बढ़ती हुई नज़र आती हैं, अमेरिकी बाज़ारों के अंदर गिरावट देखने को मिल सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ब्याज दरें बढ़ गई लगातार बाज़ार गिरता ही रहेगा। ओवरऑल कभी ना कभी बाज़ार के अंदर हम लोग को स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी और उसके बाद ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे। ये तो बात हुई अमेरिकी बाज़ारों की। अब बात करते हैं इंडियन मार्केट की। तो देखिए, अगर अमेरिकी बाज़ारों के अंदर ब्याज दरें, अमेरिका के अंदर अगर ब्याज दरें बढ़ाई जाती हैं, तो ये भी हो सकता है कि इंडिया के अंदर भी ब्याज दरें बढ़ाई जाएँ। तो देखिए, हो सकता है कि उसके आधार पर हम लोग को यहाँ पे रिएक्शन देखने को मिले, बाज़ार के अंदर हम लोग को यहाँ पे गिरावट देखने को मिले। पैनिक तब भी नहीं करना है, क्योंकि देखिए वापस से बाज़ार रिकवर करेगा, कुछ दिन आपको अप एंड डाउन देखने को मिल सकता है। अब देखिए, बात करते हैं उस शेयर के बारे में कि जिसके अंदर हर गिरावट में आपको खरीदारी करनी चाहिए।
तो दोस्तों मैं बताने वाला हूँ भारतीय स्टेट बैंक के बारे में। सरकारी बैंक है, इंडिया का नंबर वन बैंक। जिस तरीके से लगातार हलचल इस बैंक के अंदर हम लोग को देखने को मिली। अभी हाल फिलहाल में Q1 के नंबर भी आए थे, नंबर्स के अंदर अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला और लगभग चार सौ पैंसठ रुपये से ऊपर के लेवल आपको इस बैंक के अंदर देखने को मिले थे। अभी लगभग चार सौ छः रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। तो देखिए अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है और यही वो मौके होते हैं कि जब बाजार के अंदर हम लोग को यहाँ पे खरीदारी करके चलनी चाहिए। देखिए अब खरीदारी कितनी करें, तो चार सौ छः रुपये के आसपास इस समय स्टॉक आपको दिखाई दे रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि एक रेंज निकल के आ रही है लगभग 400 से लेकर 410, तो यहाँ पे हम लोग को खरीदारी का मौका बनता है और यहाँ पे हम इतने ही शेयर बाई कर सकते हैं कि अगर ये शेयर हम लोग को नीचे लगभग तीन सौ अस्सी रुपये के आसपास तक जाता हुआ दिखाई देता है तो वहाँ पे हम वापस से इसके अंदर क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। देखिए जो रिटेल निवेशक होते हैं उनके सामने जो सबसे बड़ी दिक्कत देखने को मिल रही है वो यही है कि जो वो सोचते हैं वो सोचते हैं कि बाज़ार लगातार हम लोग को गिरता हुआ नज़र आ रहा है और जब इसके अंदर और भी गिरावट हम लोग को देखने को मिलेगी तब हम वहाँ पर माल उठाएंगे। तो देखिए कभी भी ऐसा नहीं होता है कि कोई भी लेवल आप मानकर चलते हैं कि लगभग चार सौ छः रुपये के आसपास ये स्टॉक आपको दिखाई दे रहा है, तो आप ये सोच के चलने लगे कि लगभग तीन सौ नब्बे रुपये तक चला जाएगा, वहाँ पे हम खरीदारी करेंगे, तो बाज़ार आपको इस तरीके का मौका नहीं देगा। बाज़ार के अंदर बीच-बीच में आपको ऊपर के लेवल देखने को मिलेंगे, बीच में गिरावट भी देखने को मिलेगी। हो सकता है कि लगभग चार सौ रुपये के आसपास जाने के बाद में वापस से चार सौ बीस जाए और वहाँ से नीचे तीन सौ नब्बे रुपये तक के लेवल आपको देखने को मिले और पता चले आपने चार सौ दस रुपये के आसपास माल उठाया है, तब आप पैनिक में आ गए। तो देखिए इस चीज़ को बिल्कुल भी मत सोचिएगा, स्टॉक्स के अंदर हम लोग को ऊपर के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं, गिरावट के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। अब आपने नीचे तीन सौ अस्सी रुपये के आसपास तक की अगर तैयारी करके चली है तो बिल्कुल भी आपके सामने पैनिक वाला कोई भी माहौल क्रिएट नहीं होना चाहिए। अब मान के चलते हैं कि तीन सौ अस्सी रुपये तक ये शेयर गया और उसके बाद भी हमें इसके अंदर गिरावट देखने को मिली, बीच-बीच में ऊपर के लेवल भी देखने को मिले, नीचे ये लगभग तीन सौ पचास रुपये के आसपास चला जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँ कि एग्जैक्ट जो लेवल निकल के आ रहा है कि लगभग तीन सौ चालीस रुपये से लेकर तीन सौ पचास रुपये की जो रेंज निकल के आ रही है, हो सकता है कि इस रेंज से थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हम लोग को देखने को मिले, तो यहाँ पे वापस से आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों मैं आपसे, आपसे कह रहा हूँ कि टुकड़ों में आप जो है खरीदारी कीजिएगा, कोई भी स्टॉक कुछ भी आपका नहीं बिगाड़ पाएगा। अच्छा खासा रिटर्न जो आपको हमेशा बनता रहेगा। बाजार के अंदर यही लेवल, लेवल जो है आपको लगातार देखने को मिल रहा है। बाजार ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आता है, लगातार प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिलती है। तो देखिए अब अगर निफ्टी के अंदर और भी हम लोग को गिरावट यहाँ से देखने को मिलती है, कुछ ज़्यादा बैड खबरें अगर बाजार के अंदर आती हैं, तो हो सकता है कि ये साढ़े तीन सौ रुपये की रेंज के आसपास हम लोग को मूव करता हुआ नजर आए। लेकिन यहाँ पर पैनिक करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, चाहे कितने ही हमें इसके अंदर गिरावट देखने को मिले, अगर हम नीचे की तैयारी करके चलते हैं तो ओवरऑल कहीं ना कहीं हम ही जीत में रहते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.